नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से आप घर बैठे-बैठे अपने LIC का पॉलिसी स्टेटस चेक कर सकते हैं। दोस्तों, हमें से जिनने भी LIC में निवेश किया है वो जानना चाहते हैं कि आज की मौजूदा स्थिति क्या है हमारे पॉलिसी की, कि जो हमने पैसे भरे हैं उसमें हमें कितना मुनाफा हुआ है, और साथ ही साथ हम ये भी जानना चाहते हैं कि हमने जो लास्ट प्रीमियम भरा है क्या वो LIC को पहुंचा भी है या नहीं। तो दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है ये video, इसलिए इस video को बिना स्किप किए अंत तक ज़रूर देखिए, क्योंकि यहाँ पे आसान से स्टेप्स में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप घर बैठे-बैठे खुद जो है LIC की पॉलिसी का स्टेटस चेक कर सकते हैं। इसके लिए जो है आपको LIC agent या फिर कस्टमर केयर को कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने LIC India की वेबसाइट को ओपन किया है। इसके लिए आपको जो भी ब्राउज़र आप यूज़ करते हैं वहाँ पे L I C India dot in ऊपर टाइप करना पड़ेगा। अगर दोस्तों आप लोग क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ये जो वेबसाइट है ये ख़ास तौर से क्रोम में जो है उतना अच्छे से नहीं चलता है, इसलिए अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एज या फायरफॉक्स या फिर अगर आप सफारी यूज़ करते हैं तो इनमें से कोई भी ब्राउज़र में जो है L I C India dot in आप टाइप करके जो है यहाँ पे प्रोसीड कर सकते हैं। जैसे ही दोस्तों अगर आप इस वेबसाइट को ओपन करते हैं तो आपको जो है यहाँ पे नीचे प्रोडक्ट्स के जस्ट नीचे आपको log in to customer portal वाला ऑप्शन नज़र आएगा। ये लेफ़्ट साइड कॉर्नर में है। जैसे ही आप दोस्तों इसको प्रेस करते हैं तो आपके सामने जो है एक नया पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपसे जो है पूछा जाएगा कि आप जो है नए यूज़र हैं या ऑलरेडी रजिस्टर्ड यूज़र हैं। अगर दोस्तों आप लोग ऑलरेडी रजिस्टर्ड यूज़र हैं तो हो सकता है दोस्तों कि आपको ये जो पूरा प्रोसीजर है ऑलरेडी मालूम होगा कि किस तरह से जो है आपको पॉलिसी स्टेटस चेक करना है। वहीं पे अगर आप ये मेरे से पूछ रहे हैं कि जो है पॉलिसी स्टेटस आप नहीं जानते हैं तो जाहिर सी बात है कि आप एक नए यूज़र हैं, इसलिए आपको जो है इस पोर्टल में अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा। तो दोस्तों रजिस्टर करने के लिए जो है आप न्यू यूज़र वाले बटन को प्रेस करेंगे और न्यू यूज़र वाले बटन को जैसे ही आप प्रेस करते हैं तो इस तरह का एक फॉर्म आपके सामने नज़र आएगा, जहाँ पे आपसे जो है आपका पॉलिसी नंबर पूछा जाएगा, आपको अपना जो है इंस्टॉलमेंट प्रीमियम भरना पड़ेगा। याद रहे दोस्तों, जब भी आप प्रीमियम का अमाउंट भरें तो आप उसमें टैक्स को बिना जोड़े भरें। मान लेते हैं कि आपका जो है एनुअल प्रीमियम पचास हज़ार रुपये का है तो केवल जो है वो पचास हज़ार रुपये भरें, उसमें जो भी टैक्स एलिमेंट है उसको जो है आप इसमें ऐड ना करें। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालें, अपना कंट्री कोड और मोबाइल नंबर डालें, ईमेल आईडी करेक्टली फिल करें, पासपोर्ट नंबर और पैन कार्ड नंबर आप डाल सकते हैं, अगर आप जो है नहीं डालना चाहते हैं तो भी चलेगा। वहीं पे जो है जेंडर आप डेफिनेटली डालें कि मेल या फीमेल, और उसके नीचे जैसे ही आप पहुंचते हैं तो वहाँ पे प्रोसीड वाला बटन रहेगा, आप उस प्रोसीड वाले बटन को प्रेस करें। जैसे ही दोस्तों आप जैसे प्रोसीड वाले बटन को प्रेस करते हैं तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, जहाँ पे जो है आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। तो यूज़र आईडी अपने अपनी चॉइस का रख सकते हैं, पासवर्ड भी अपनी चॉइस का रख सकते हैं। बस याद रहे दोस्तों कि पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड में आप जो है सेम ही जो है पासवर्ड को एंटर करें और जो है सबमिट बटन को प्रेस करें। दोस्तों जैसे ही आप ये करते हैं तो आपकी जो है ईमेल पर एक मेल आएगा, हो सकता है कि आपको जो है एक वेरिफिकेशन लिंक आए, आप उस वेरिफिकेशन लिंक को जाके प्रेस करेंगे, जिससे कि जो है आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है कंफर्म हो जाएगा।
दोस्तों उसके बाद जो है आप जो है मेन वेब पेज पे जाएंगे, जहाँ पे जैसे आप जो है रजिस्टर्ड यूज़र वाले बटन को प्रेस करेंगे, इसमें जो है आपको एक नया वेब पेज ओपन होगा, क्योंकि अब यहाँ पे जो है आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो चुके हैं इस प्लेटफॉर्म से। यहाँ पे दोस्तों आप अपना यूज़र आईडी, ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर में से कोई भी एक चीज़ आप डाल सकते हैं। यहाँ पे अपना पासवर्ड डालें और जो आपने डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे आप अपना इंसर्ट करें और आप जो है साइन इन बटन को प्रेस करें। जैसे ही आप साइन इन बटन को प्रेस करेंगे तो आपका जो है एक पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो है आपको पॉलिसी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपकी मिल जाएगी। यहाँ पे जो है अगर आप बेसिक सर्विसेज में जाएंगे तो वहाँ से जो है आप चेक कर पाएंगे आपकी पॉलिसी का मौजूदगी स्टेटस क्या है। जैसे आप बेसिक को ओपन करते हैं तो यहाँ पे अगर आपकी ऑलरेडी एनरोल की हुई पॉलिसीज़ का डिटेल्स अगर आपको चाहिए तो यहाँ पे क्लिक फॉर डिटेल्स को आप प्रेस करें और आपको जो आपकी जो भी पॉलिसी है उसका जो है कंप्लीट डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि जब हम इस स्टेप में आते हैं तो यहाँ पे हमें जो है कोई भी पॉलिसी डिटेल्स नहीं मिलती है, तो हो सकता है यहाँ पे जो है आपकी कोई भी पॉलिसीज़ ऑलरेडी एनरोल्ड नहीं हो। तो ऐसे में पॉलिसीज़ को एनरोल करना काफ़ी आसान है। एनरोल पॉलिसीज़ वाले बटन को प्रेस करेंगे आप, यहाँ पे जो है आपसे पॉलिसी के बारे में जो है पूरी भी डिटेल्स कलेक्ट की जाएगी। उस सारी डिटेल्स को आप जो है वहाँ पे सबमिट करेंगे और जैसे ही आप सबमिट करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है आपको वो पॉलिसी डिटेल्स भी यहाँ पे नज़र आने लगेगी। यहाँ पे क्लिक here for details वाले बटन को आप जैसे ही प्रेस करेंगे तो आपको जो है पूरा पॉलिसी का डिटेल है वो मालूम पड़ जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से मदद मिली होगी। अगर आपको इस वीडियो से मदद मिली है तो इस वीडियो पर लाइक और चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलता हूं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।